पंडित दीनदयाल उपाध्याय की छप्पनवीं पुण्यतिथि के अवसर पर कल व्याख्यान कार्यक्रम पंडित दीनदयाल स्मृति दुर्जनियावास में रखा गया और उसमें निश्चित रूप से आज उनका जो सपना था अंतिम छोर के व्यक्ति को समाज की मुख्य धारा में लाने का, आज हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी और पार्टी निश्चित रूप से उसको साकार रूप दे रही है। इसलिए उनका जो सपना था निश्चित रूप से हम सब मिलकर पूरा करें।
पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी जो हमारी पार्टी के मार्गदर्शक भी हैं और जिनके सपनों को लेकर भारत सरकार और राजस्थान सरकार नित्य नए प्रयोग करते हुए, नवाचार करते हुए आगे बढ़ रही है, जन कल्याण के काम कर रही है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की छप्पनवीं जयंती पर, छप्पनवीं पुण्यतिथि पर मैं मेरी ओर से श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ और अंत्योदय का उनका जो सपना था उसको पूरा करने के लिए पूरी राजस्थान सरकार दृढ़ संकल्पित है और इस सपने को जो अभी अंत्योदय से सूर्योदय की ओर राजस्थान सरकार का मिशन है उसको पूरा करेंगे, उनके सपनों को पूरा करेंगे, उनके आदर्श पर चलकर वंचित वर्ग को समाज की मुख्य धारा में जोड़ने का काम करेंगे। उनका सपना था कि समाज के अंतिम पायदान पर बैठे व्यक्ति के जीवन स्तर को ऊपर उठाना हमारा लक्ष्य है। निश्चित ही भारत सरकार, राजस्थान सरकार, डबल इंजन की सरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में निश्चित ही उन आदर्शों को, मापदंडों को पूरा करेगी। इस विशेष अवसर पर मैं एक बार पुनः तमाम कार्यकर्ताओं की ओर से उनको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ।
पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी भारतीय राजनीति के सांस्कृतिक राजदूत थे। उन्होंने देश को एकात्म मानववाद का ऐसा महामंत्र दिया, जिसकी व्याख्या के रूप में कहा गया कि दुनिया में न तो इस तरह का कहीं विचार आया और न इस तरह का भाव आया। तो जहाँ हम खड़े हैं वह धरती कभी दीनदयाल जी के के कदमों के नीचे थी, हमको सौभाग्य मिला है। और दीनदयाल जी का जो सपना था वो था हर हाथ को काम, हर खेत को पानी। भारतीय जनसंघ और अब भारतीय जनता पार्टी उसी तरह से आगे बढ़ रही है। तो आज उनकी पुण्यतिथि है तो उनको बहुत बहुत श्रद्धांजलि है। बहुत कम उम्र में जब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, उसके 40 दिन में ही उनको काल के क्रूर हाथों ने छीन लिया। इसलिए देश उनका पूरा लाभ नहीं ले सका, लेकिन उनके विचार अमर हैं और हमेशा अमर रहेंगे।